ये moong की जो है बुआई किस महीने में किए थे?
moong ki buwayi लमसम।
आप देख रहे हैं Pratapgarh blogs, हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं moong की जो है अगेती खेती किस महीने में किया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि फूल और फल दोनों लग चुका है। थोड़ा नज़दीक से दिखा दीजिए। यहाँ पर जो फल लगी हैं, फलियाँ लगी हैं और फूल भी लग चुके हैं, जो कभी अगर महीने की बात किया जाए तो मई महीना चल रहा है। और अभी तो जो पछेती बुआई किए थे moong की, उन लोगों को देखा जाता है कि अभी फूल भी सही से नहीं लगे होंगे, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि फलियाँ भी लग चुकी हैं। कि जो इनसे हम किसान हैं हमारे साथ, इनसे हम जानते हैं कि ये जो है इसकी बुआई किस महीना किए थे और इसकी तोड़ाई वगैरह कैसे स्टार्ट कब से हो जाएगी, खाद वगैरह और सिंचाई वगैरह कितनी बार किया गया है, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। अपना नाम बता दीजिए। पकड़े रहो इसमें।
मेरा नाम jeet lal yadav है, ग्राम राजेपुर, पोस्ट कपसा, तहसील फूलपुर, जिला प्रयागराज।
हम्म। ये moong की जो है बुआई किस महीने में किए थे?
moong ki buwayi लमसम बीस फरवरी, पंद्रह बीस फरवरी के अंदर की बुआई है।
हम्म। तो इसको जु-, जुताई वगैरह कितनी बार करवाए थे?
एक मरतबा रोटावेटर से, बाकी दो मरतबा सिंचाई किया हूँ।
हम्म। और यहाँ पर जो, अ, moong की बुआई किए हैं तो इससे पहले मतलब किस चीज़ का खेती हुआ था इसमें?
इससे पहले सरसों की खेती किया था।
सरसों की, यानी सरसों कटाई करने के बाद जो है आप moong की जो है बुआई किए हैं।
हाँ।
तो यहाँ पर लगभग ये, अ, खाद वगैरह कैसे डाले हैं उसमें, कौन कौन सी?
यहाँ पे केवल डीएपी बहुत हल्की मात्रा में डाले हैं, क्योंकि हम किसान हैं,
अच्छा,
उतनी व्यवस्था नहीं हो पाती जितना कि व्यवस्था करना चाहिए हमको।
ये जो वैरायटी मालूम है कौन सी वैरायटी है moong की?
ये वाइको कंपनी की है ये।
वाइको।
हाँ।
अच्छा, आपके पास बीज भंडार भी है ना?
हाँ, हमारे पास बीज भंडार भी है और मैं यहाँ के सरपंच भी हूँ।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पर जो है माइको कंपनी की है। तो ये कितने दिन की वैरायटी है?
ये तो वैसे मान के चलिए कि फरवरी मार्च, यानी डेढ़ महीने, पौ-, डेढ़ पौने दो महीने के अंदर में ये फल दे रही है।
हम्म, हम्म। अभी लगभग कितना दिन हो गया होगा इसको?
फल तोड़वाने में?
नहीं नहीं, अभी इसको बुआई किए कितना दिन हुआ है?
अरे बुआई कहने मतलब कि पंद्रह से बीस फरवरी तक की बुआई है ये।
बीस फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, लगभग दो ढाई महीने हो गए।
हाँ।
तो ये जो है अभी कितना समय लगेगा तोड़ाई लेने में?
अब तोड़ाई में ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस दिन के अंदर में इसकी तोड़ाई शुरू हो जाएगी।
और इसमें पैदावार वगैरह कैसा है अभी?
अभी तो देखने में अच्छा है, अब तोड़ने के बाद ये मालूम हुआ कि हाँ इसकी पैदावार कैसे हो।
ये पहली बार इसकी बुआई किए हैं कि पहले भी इस बीज का बुआई किए हैं?
नहीं, ये बीज पहल मर्तबा का है।
पहली मर्तबा है।
हाँ,
तो जो है इसका अभी सिंचाई कितनी बार किए हैं?
दो मर्तबा।
बुआई करने के कितने दिन बाद जो है पहली सिंचाई किए थे इसका?
पहली सिंचाई जब ये कहने मतलब बरसात हो गई बो, बोने के बाद में, उसके बाद में जब ये फल कहने मतलब कि जब फूल शुरू हुआ तब इसकी सिंचाई किया।
हाँ अच्छा। हम्म।
उसके बाद आज रात को फिर दोबारा सिंचाई किया इसकी।
यानी ये दूसरी बार आज सिंचाई किया गया है।
हाँ, यहाँ पर आज सिंचाई हुई है रात को।
यानी अब इसमें खाद वगैरह कब डालेंगे?
अब खाद नहीं पड़ेगी इसमें,
यानी दो बार सिंचाई हो गया, अब इसमें सिर्फ फल की तुड़ाई, ये फलियां लग जाएंगी तो इसका जो है तोड़ाई शुरू कर देंगे।
केवल फल की तोड़ाई।
तो ये अभी कितना समय लेगी ये?
ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस दिन।
तो यहाँ पर जो है मूंग की जो है क्या रेट रहता है, अगले वर्ष क्या रेट था कीमत बिक्री करने?
अगले मर्तबा तो यहाँ पर रेट चार हज़ार चौवालीस सौ, लेकिन मैं वो रेट को नहीं पकड़ पाया।
हम्म,
मैं बेचा था तैंतीस सौ में।
पैंतीस।
हाँ,
यानी अभी आप अगेती खेती किए हैं तो इसमें जब तैयार हो जाएगा तो आपको अच्छा कीमत रेट मिल जाएगा ना?
वैसे आंकड़ा तो यही लगा कि बैठा हूँ।
लगभग क्या रेट होगा जब ये तैयार होगा आपका मूंग तो?
अभी इस समय मौजूदा हालत में अट्ठावन सौ रुपये का बनिया इसमें ख़रीदारी कर रहे हैं,
हम्म, अट्ठावन।
क्योंकि बनिया कल आया था, वो कह रहा था कि आज जल्दी तोड़वाओ, हमने कहा नहीं हम छः के ऊपर बेचेंगे इसको।
हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा। तो अगेती खेती करने में हमें फ़ायदा है या नुकसान है?
अगली अनी अगेती खेती करने में हमको बहुत बड़ा फ़ायदा है।
इसमें क्या क्या फ़ायदा होता है अगेती खेती में?
फ़ायदा ये होता है कि हम अक्सर ये जब इसकी तोड़ाई माने बंद कर देंगे, उसके बाद जोताई करवा के इसको हम मैंने इसमें चम वो कर देंगे, धान की बुआई करेंगे।
हम्म, धान का बुआई।
उसके बाद फिर अगला मर्तबा फिर इसमें सरसों बोएंगे या आलू लगाएंगे, उसके बाद फिर अ- नहीं अक्सर बोएंगे इसको।
हम्म। और जैसे अगेती खेती किया जाता है इसमें रोग बीमारी भी कम लगता है?
अगेती खेती में रोग बिल्कुल नहीं लगता है,
नहीं लगता। अगर हमें अच्छा खेती करना है, अधिक पैदावार लेना है तो हमें जो है अगेती खेती करना अच्छा रहता है।
अच्छा रहता है।
तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। इसी तरह जो है आप भी अगेती खेती करके अच्छे से अच्छा जो है मुनाफा कमा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे की कमाई कर सकते हैं और रोग रोग से मुक्ति भी रहेगा। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।